नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel GS by Neeraj sir में। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करता हूं स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी में व्यस्त होंगे। मित्रों, तैयारी आप समीक्षा अधिकारी की कर रहे हैं तो आप आर ओ आर ओ की तैयारी में व्यस्त हैं, ऐसा मान के चल रहा हूँ। 411 पदों पर भर्ती है मित्रों, बढ़िया भर्ती है, बम्पर भर्ती है, तो आपको थोड़ा मेहनत भी ज़्यादा करना होगा। आप जानते हैं इसमें प्री प्लस मेंस दोनों ऑप्शंस होते हैं, पहले प्री निकालना है, then mains निकालना है, उसके बाद आपका फाइनल मेरिट लिस्ट आएगा। उसमें अगर आप क्वालिफाई होते हैं तो सीधे सचिवालय पोस्ट आपको मिल जाएगी। तो मित्रों, आप जानते हैं प्री में भी आपका हिंदी पूछा जाता है और मेंस में भी आपका हिंदी पूछा ही जाता है। आप जानते हैं प्री में आपका जीएस प्लस हिंदी होता है, तो ये हिंदी का मित्रों हम लोग टेस्ट पेपर 12 नंबर सॉल्व करने चल रहे हैं। हमें उम्मीद है आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन इसमें सॉल्व करेंगे। 60 क्वेश्चंस का टेस्ट है, one by third minus marking है। पेपर का लेवल हम पहले ही बता दे रहे हैं, इजी टू मॉडरेट नहीं है, मॉडरेट टू हार्ड है मित्रों। तो हल्के लेवल में मत लीजिएगा, मॉडरेट टू हार्ड लेवल का है आपका ये टेस्ट। आप जानते हैं इसमें छः टॉपिक लिए जाते हैं और साठ प्रश्न आपका यहाँ से पूछा जाता है। एक घंटे में आपको पेपर सॉल्व करना होता है, जिसमें से आपका विलोम, वाक्यवर्तनी, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, तत्सम तद्भव, विशेष्य और विशेषण, उसके साथ पर्यायवाची समाहित है। प्रत्येक खंड से दस दस प्रश्न पूछे जाएंगे, छह खंड होते हैं, साठ प्रश्न आ जाता है। मित्रों आइए स्टार्ट करें। पहला क्वेश्चन आपसे कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम शब्दों की दृष्टि से सही विकल्प है? दिया गया अंबा, एरणी, धूम और तीर्थ। नाम तोंद, झरना, छाजा जहां है, कपोत, गुफा, चबाना, खीर है, या फिर ग्वाल, अकेला, उल्लू, करुण है। आपको बताना है कौन सा तत्सम शब्द है। मित्रों तत्सम आप जानते हैं जो संस्कृत का ही शब्द है वही तत्सम है। तो अंडा, एरणी, धूम, तीर्थ जो है ये आपके तत्सम होते हैं। तत् प्लस शम से मिलके बनता है। तत् मतलब हो गया, तत् प्लस शम मतलब उसके समान। तो मित्रों तत्सम संस्कृत वाला शब्द होता है, जो आपका तद्भव होता है उससे होना होता है, ठीक है। तो स्रोत भाषा से विकसित हो जाए वो आपका तद्भव हो जाता है। अगला क्वेश्चन सो दो नंबर देखेंगे। आपसे कह रहा है तत्सम तद्भव शब्दों में कौन सा युग्म असंगत है यानी गलत है। नाम शाटिका का साड़ी है, ससर्स का सरसों है, हस्त का हाथी है और मरकटी का मकड़ी है। तत्सम प्लस तद्भव दिया गया तो तत्सम और तद्भव की दृष्टि से कौन सा ऑप्शन आपका असंगत है मित्रों? तो हस्त का हाथी दिया गया, यही ऑप्शन आपका गलत है। हाथी आप जानते हैं तद्भव है मित्रों, जबकि इसका तत्सम जो है वो हस्ती होता है, तो हाथी का हस्ती होता है, ठीक है, हस्ती होता है ये वाला। तो अगले क्वेश्चंस पे चलते हैं। तीन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। आपसे कह रहा है निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है। ऑप्शंस में तद्भव और तत्सम दिया गया, जौ का यो है, थोड़ा का स्तोक है, खंभा का खात है, बौना का वामन है। कौन सा सही सुमेलित नहीं है? मित्रों आप जानते होंगे खंभा का तत्सम शब्द जो होता है वो खात होता है क्या? खंभा का तत्सम स्तंभ होता है मित्रों, ये खात लिखा है स्तंभ, तो ऐसा लिखना होता है। तो यही आपका गलत है, सी के साथ आंसर्स लगाओ। अगला क्वेश्चन चार नंबर देखेंगे। प्रश्न संख्या चार क्या कह रहा है? कुष्मांड किसका तत्सम रूप है? कुम्हाड़ का है, कटहल का है, करेला का है, कोठारी का है। आपको बताना है कुष्मांड किसका तत्सम रूप है। कुष्मांड की अगर तत्सम की बात आती है मित्रों तो कुम्हाड़ा आता है, कुम्हाड़ा कुम्हाड़ा कुम्हाड़ा। तो सही जवाब आपको क्या लगाना पड़ेगा? कुम्हाड़ा। First is the right answer बनाना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पाँच नंबर होगा आपकी स्क्रीन पे होगा। प्रश्न संख्या पाँच क्या कह रहा है? कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम शब्द है? नाम आयुषु का दिया गया, ताओ का दिया गया, सुगंध का दिया गया और फांसी का दिया गया। कौन सा तत्सम शब्द है? चारों ऑप्शंस पढ़ेंगे तो आपको तत्सम शब्द दिखाई देगा मित्रों, सुगंध। तो सही जवाब वी के साथ लगाओ। अगला क्वेश्चन छह नंबर देखेंगे। प्रश्न संख्या छह क्या कह रहा है मित्रों? सास। सास एक तद्भव शब्द है जिसका तत्सम रूप होगा। सस्रव होता, पितृस्वा होता है, शयाल होता है या फिर मातृश्वास। आपको बताना मित्रों सास, सास का तद्भव क्या होता है? तो सास का तद्भव अगर आपको ढूंढना है मित्रों तो आप कहेंगे श्वास होता है। सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाना पड़ेगा, A is the right answer देना पड़ेगा। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। सात नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। कह रहा है एक तद्भव शब्द है, नाम दिया गया कुल्हर है, छिलका है, चित्रकार है, प्रसरण है। तद्भव शब्द है, कौन सा तद्भव शब्द है मित्रों? आप सभी ऑप्शंस देखेंगे तो आपको दिखाई दे जाएगा तद्भव शब्द, इसमें छिलका लिखा हुआ है, छिलका। आप जानते हैं इसको जो शक्ल होता है वो तत्सम होता है, छिलका का क्या होता है? शक्ल। तो सही जवाब सी के साथ लगा लो। अगले क्वेश्चंस पे चलेंगे जो आठ नंबर क्वेश्चंस होगा। आपसे कह रहा है मित्रों निम्नलिखित तद्भव तत्सम युग्मों में से गलत युग्म का चयन करें। पहले तद्भव दिया गया फिर तत्सम दिया गया। कह रहा मुद्रिका मुद्रिका, बांझ का बांध्या, शीशम का शीशम और कड़वा का करकट। आपसे पूछा जा रहा है तद्भव तत्सम में कौन सा ऑप्शन से एकदम सही बैठ रहा है। तो तद्भव और तत्सम में अगर आप देखेंगे मित्रों तो यहाँ पे कड़वा और करकट यही आपका गलत युग्म है। तो सही जवाब डी के साथ आपको लगाना पड़ेगा, D is the right answer देना पड़ेगा। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला क्वेश्चन नौ नंबर होगा मित्रों। प्रश्न संख्या नौ कह रहा है पंसारी का तत्सम होगा, पाणेसारी होता है, पंडसाली का होता है, पंडसारी का होता है या फिर पंचसारी की होता है। पंसारी की बात होती है तो पंसारी का जो मित्रों तत्सम शब्द होता है वो पंसारी का तत्सम आपका पांडसाली का होता है। तो सही जवाब आप सी के साथ लगाना, C is the right answer बनाना। अगला क्वेश्चन दस नंबर आएगा। आपसे कह रहा है बालम, बालम शब्द का सही तत्सम रूप है, बल्लभ होता है, वारिद होता है, वामन होता है या फिर वेधन होता है। बालम शब्द का सही तत्सम रूप क्या होता है? बालम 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 की अगर बात होती है मित्रों तो आप बल्लभ के साथ आंसर्स लगाएंगे, फर्स्ट के साथ आंसर्स मिलान करेंगे, A is the right answers बिठाएंगे। अगले क्वेश्चंस पे चलेंगे। दस नंबर क्वेश्चंस के बाद ग्यारह नंबर क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पे है। कह रहा है विलोम शब्द के युग्म में कौन सा एक गलत है? नाम शब्द है, इधर विलोम है। ओजस्वी का तेजस्वी है, कृत का अकृत है, तरुण का वृद्ध है और निरुत्तर का प्रत्युत्तर है। आपको बताना कौन सा गलत है। चारों ऑप्शंस देखेंगे तो ओजस्वी का निस्तेज होता है मित्रों, लेकिन यहाँ ओजस्वी का तेजस्वी दिया गया तो यही गलत हो जाएगा, इसे निस्तेज करना चाहिए। क्या होता है? निस्तेज होता है मित्रों, निस्तेज, निस्तेज।
तो सही जवाब जो है वो फर्स्ट के साथ लगा लो। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ट्वेल्व नंबर आएगा। प्रश्न संख्या बारह क्या कह रहा है? कह रहा है निम्नलिखित विलोम युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित है? शब्द और विलोम है, दुर्बल का निर्बल है, ऊर्ध्व का अर्ध है, अपव्ययी का मितव्ययी है और नीरस का रसहीन। कौन सा सुमेलित है? कौन सा सुमेलित है? ऑप्शंस दिया गया मित्रों। ऊर्ध्व्य का अंध, तो आपका सही जवाब बनेगा वी के साथ। तो V is the right answers लगाओ। अगले क्वेश्चंस पे चलते हैं। आपका थर्टीन नंबर क्वेश्चन है मित्रों, आपसे क्या कह रहा है? कह रहा है कौन सा विलोम युग्म त्रुटिपूर्ण है? नाम दिया गया विकास का हास्य, अदृश्य का अवदृश्य, ईसा का अनीहा और विभव का पराभव। कौन सा विलोम युग्म त्रुटिपूर्ण है? गलत है मित्रों। तो आप देखना आदर्श का अवदृश्य दिया गया, यही आपका गलत है। आदृत का जो होता है अनादृत होता है, तो आदृत का अनादृत होना चाहिए, अवदृत नहीं होना चाहिए। तो सही जवाब आप सी के साथ लगा लेना। अगला क्वेश्चन देखेंगे, फोर्टीन नंबर होगा, चौदह नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है सक्रिय शब्द का सही विलोम है, निष्क्रिय है, अक्रिय है और भी दोनों है, या फिर उनमें से कोई नहीं। सक्रिय का अगर विलोम की बात आती है मित्रों तो सक्रिय का अक्रिय भी होता है, निष्क्रिय भी होता है, इसलिए सी के साथ आंसर लगाना। अगला क्वेश्चन फिफ्टीन नंबर है, आपकी स्क्रीन पे है, समीप्य का विलोम है, नाम दिया गया समीप्य है, पार्थक्य है, दौर्य है या फिर असीम है। समीप्य की अगर बात आती है तो समीप्य का जो विलोम होता है मित्रों वो पार्थक्य होता है। सही जवाब सी के साथ बनेगा। अगला क्वेश्चन सोलह नंबर आएगा। आपसे कह रहा है तिरोभाव शब्द में सही विलोम है, आविर्भाव होता है, परोभाव होता है, विभाव होता है या फिर अनिर्भाव होता है। तिरोभाव का सही शब्द क्या होता है मित्रों? तो तिरोभाव की अगर बात आती है तो आविर्भाव इसका विलोम शब्द बन जाएगा, यानी first is the right answer बन जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे, सत्रह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, कह रहा है प्रभु का विलोम है, नाम दिया गया वृत्त है, दानव है, तृष्णा है, मानव है। आपको बताना प्रभु। मित्रों अगर आप प्रभु शब्द देखेंगे तो प्रभु में आपका वृत्त आ जाएगा सही शब्द, तो सही जवाब आप वृत्त के साथ लगाइएगा, प्रभु का वृत्त आपका विलोम शब्द बनेगा मित्रों। तो first is the right answer हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला क्वेश्चन आपका एटीन नंबर आएगा मित्रों। आपसे पूछना है कौन सा युग्म जो है सही सुमेलित है। विचार करना है आपको युग्म के साथ, आपको दिया गया प्रश्न संख्या अट्ठारह और इसमें असीम का अनंत दिया गया है, अवारचीन का नवीन दिया गया, विनाश का विध्वंस दिया गया और पाश्चात्य का पार्वत्य दिया गया है। आपको बताना है कौन सा युग्म सही सुमेलित है। तो सही सुमेलन की अगर बात आती है मित्रों तो आप देखना यहाँ पाश्चात्य का पार्वत्य दिया गया, एकदम सही है। तो सही जवाब जो आपको लगाना है वो डी के साथ लगा लेना है, D is the right answer बना लेना है। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे मित्रों, तो अगला क्वेश्चन क्या होगा, यहाँ केवल ऑप्शन चार ही सही जाएगा, D is the right answer बनेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उन्नीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। आपसे क्या कह रहा है, शुभ्र शब्द का विलोम है। शुभ्र का क्या होता है, शिव होगा, शोक होगा, शाम होगा, कृष्ण होगा। तो शुभ्र की अगर बात आती है मित्रों तो शुभ्र का जो विलोम है वो कृष्ण बनेगा। सही जवाब डी के साथ लगाना, D is the right answer बनाना। अगला क्वेश्चन बीस नंबर है, आपसे कह रहा है युयुत्सा किसका सही विलोम है, नाम मैत्री का है, ग्रंथित का है, प्रत्यय का है, इनमें से कोई नहीं।
युयुत्सा किसका सही विलोम है मित्रों? जब बात आती है युयुत्सा की तो ये मैत्री का जो है विलोम शब्द होता है। सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाना है, A is the right answer बनाना है। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी वन नंबर देखेंगे, इक्कीस नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है श्यामा निम्नलिखित में से किस एक का पर्यायवाची नहीं है? श्यामा किसका पर्यायवाची नहीं? द्रौपदी का नहीं, कोयल का नहीं, गाय का नहीं, यमुना का नहीं। श्यामा की अगर बात आती है तो किसका पर्यायवाची नहीं है मित्रों? श्यामा आपके गाय का पर्यायवाची नहीं होता है। श्यामा आप जानते हैं, श्यामा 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 यमुना का पर्यायवाची होता है श्यामा। तो सही जवाब बी के साथ लगाओ। अगला क्वेश्चन बाईस नंबर देखेंगे, ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे है। निम्नलिखित में से एक झंडा, झंडा शब्द का पर्यायवाची नहीं है। नाम दिया गया केतु नहीं है, वैजंती नहीं, केतन नहीं या फिर अनृत्य नहीं। झंडा का पर्यायवाची शब्द कौन सा है मित्रों? झंडा का पर्यायवाची इन ऑप्शंस में कौन सा नहीं है? तो आप देखेंगे झंडा का पर्यायवाची आनृत्य नहीं होता है, आनृत्य नहीं होता है। आनृत्य झूठ का पर्यायवाची है। किसका है मित्रों? तो ये झूठ का पर्यायवाची है, याद रखिएगा। आगे बढ़ेंगे, तेईस नंबर क्वेश्चन आएगा। ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। आपसे कह रहा पुष्कर पर्यायवाची है, तालाब का है, आकाश का है, दोनों का, इनमें से कोई भी नहीं। पुष्कर किसका पर्यायवाची है मित्रों? तो आप देखेंगे पुष्कर दोनों का पर्यायवाची है, आकाश का भी और तालाब का भी है, इसलिए आपको आंसर क्या लगाना पड़ेगा? सी के साथ आंसर देना पड़ेगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। क्या कह रहा है मित्रों? निम्नलिखित पर्यायवाची युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित है? नाम दिया गया खिड़की, खिड़की का जो पर्यायवाची है वारी और दरीचा दिया गया, गरुण का आपका नागांतक और उर उर्गार दिया गया, गदहा का आपका राशाभ और चक्रीवान दिया गया और सभी सुमेलित हैं ऑप्शंस दिया गया। कौन सा आपका सही है मित्रों? आप जानते हैं खिड़की का बारी और दरीचा होता है पर्यायवाची, गरुण का आपका नगांतक और उर्गारी होता ही है, गदहा का आपका रशाभ और चक्रीवान होता ही है, तो इसलिए आपको सही जवाब डी के साथ लगाना पड़ेगा, D is the right answer देना पड़ेगा। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे, ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है मित्रों, सहोदरा, बांधवी, सहगर्भिणी ये किसके पर्यायवाची शब्द हैं? सुरभि के हैं, माता के हैं, पत्नी के हैं या फिर बहन के हैं? सहोदरा, बांधवी और सहगर्भिणी की अगर बात आती है, ये सब किसके पर्यायवाची शब्द बनते हैं मित्रों? तो ये सब जो आपके पर्यायवाची हैं ये आपके बहन के पर्यायवाची होते हैं, इसलिए सही जवाब आप डी के साथ लगा लो, D is the right answer बना लो। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ट्वेंटी सिक्स नंबर होगा आपकी स्क्रीन पे होगा। आपसे क्या कह रहा है मित्रों? मुखछुर, मुखछुर किसका पर्यायवाची है? अवगुण का है, दांत का है, जीभ का है, सब्र का है। मुखछुर की अगर बात आती है तो जो आपका मुखछुर होता है ये किसका पर्यायवाची बनता है? तो ये आपका दांत का पर्यायवाची शब्द बन जाता है, इसलिए हमें सी के साथ आंसर लगाना होगा। रदन हो, रदन हो, दर्शन हो, द्रज हो, ये सब आपके दांत के ही पर्यायवाची बनते हैं। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन नंबर देखा जाए तो आपका सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, आपसे कह रहा है पर्वत का पर्यायवाची नहीं है। ऑप्शंस में है महीधर नहीं है, आद्र नहीं है, शकुंतु नहीं है या फिर नग नहीं है। पर्वत का पर्यायवाची क्या नहीं है? चारों ऑप्शंस देखने के बाद आप कहेंगे पर्वत का पर्यायवाची शकुंत नहीं है मित्रों। शकुंत, शकुंत जो है ये पक्षी का पर्यायवाची होता है। किसका होता है? पक्षी का पर्यायवाची होता है, तो समझ के रहिएगा। सही जवाब आप बी के साथ लगाओ।
अगला क्वेश्चन ट्वेंटी एट नंबर देखेंगे, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन से आपसे कह रहा है निम्नलिखित पर्यायवाची युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है। ऑप्शंस में असम का पाहन है, परशुराम का भृगनंदन है, मेढक का जो है प्लावगमन है और ब्राह्मण का नाराज है। मित्रों आपको बताना है सही सुमेलित नहीं है, सही जवाब क्या होगा। मित्रों आप देखेंगे तो नाराज दिखा गया है, ये नाराज किसका होता है? नाराज आपके बाण का पर्यायवाची होता है। किसका होता है मित्रों? तो ये आपके बाण का पर्यायवाची होता है, ब्राह्मण का नहीं होता, इसलिए आप डी के साथ आंसर्स मिलान करिएगा। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे, वो उनतीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। कह रहा है निम्नलिखित में से कौन एक पर्यायवाची युग्म गलत है। नाम दिया गया हुताशन का आग है, अभ्यागत का भगवान है, कल धौत का सोना है या फिर छणदा का रात है। आपको बताना पर्यायवाची युग्म कौन सा सुमेलित नहीं है मित्रों, गलत युग्म है। आपको बताना है सभी ऑप्शंस आप जानते हैं, अभ्यागत का भगवान दिया गया, जबकि अभ्यागत का भगवान नहीं होता। अभ्यागत मतलब होता है अतिथि। क्या होता है? अतिथि। तो सही जवाब आप बी के साथ लगा लो मित्रों। अगला क्वेश्चन देखेंगे, तीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। प्रश्न संख्या तीस क्या कह रहा है मित्रों? आपसे कह रहा है निम्नलिखित पर्यायवाची युग्मों में से कौन एक सही सुमेलित है। ऑप्शंस दे दिया गया। आपसे कह रहा है सुंदरी का वारांगना है, कमल का पद्मा है, गंगा का त्रिपथका हो और जो है मैना का कलापी दिया गया है। आपसे पूछा जा रहा है कौन सा सही सुमेलित है मित्रों। सभी ऑप्शंस आप देखेंगे तो यहाँ पर गंगा और गंगा का त्रिफदा एकदम सही जवाब लगा हुआ है मित्रों। तो गंगा का त्रिफदा आंसर्स लगाओ, सी के साथ आंसर्स बनाओ। अगले क्वेश्चंस पे चलेंगे, थर्टी वन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। जिसका विवाह ना हुआ हो वाक्यांश के लिए एक उचित शब्द क्या होगा? अपरिणित होता है, वैवाहिक होता है, प्रेरणित होता है या फिर परिणति होता है। जिसका विवाह ना हुआ हो इसके लिए जो एक शब्द बनेगा मित्रों अपरिणित बनेगा। तो सही जवाब आपको फर्स्ट के साथ लगाना है, इज़ द राइट आंसर बनाना है। अगला क्वेश्चन थर्टी टू नंबर देखेंगे, बत्तीस नंबर क्वेश्चन से मित्रों आपसे कह रहा है जो सब कुछ उदारता से देना जानता हो उसके लिए एक शब्द आता है आदर्य दाता, औदार्यदाता या फिर दयालु। जो सब कुछ उदारता से जा, देना जानता हो, जो सब कुछ उदारता से देना जानता हो उसे औदार्यदाता कहते हैं मित्रों। तो सही जवाब हमें बी के साथ देना पड़ेगा, B is the right answer देना पड़ेगा। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे, थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे है। क्या कह रहा है मित्रों? मरणासन अवस्था वाला वाक्यांश के लिए उचित शब्द क्या है? मुर्मुषु है, मुर्मुच्छु है, मुर्मुषा है या फिर मुर्मुच्छु है। मरणासन अवस्था वाला, मरणासन अवस्था वाले के लिए जो एक शब्द बनेगा मित्रों वो बनता है मुर्मुषु, मुर्मुषु। तो ऑप्शन सही जवाब लगाइएगा फर्स्ट के साथ। क्या लगाएंगे सही जवाब? फर्स्ट के साथ। और जो मरना चाहता हो उसी लिए मुर्मुषा आता है, मुर्मुषा जो मरना चाहता हो। जबकि अगर मुर्मुषु की बात आती है तो जो मोक्ष चाहता है उसके लिए मुर्मुक्षु आता है, लेकिन ये वाला अच्छा नहीं रहेगा, ये वाला अच्छा रहेगा जो मोक्ष चाहता है। ठीक है, तो यहाँ मरणासन अवस्था वाला आपका मुर्मुषु होता है। सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाना। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे, चौंतीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे क्या कह रहा है? कह रहा है जो इस लोक से परे हो वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या है? यह लौकिक है, लौकिक है, अलौकिक है, फिर इनमें से कोई नहीं। जो इस लोक से परे हो, जो इस लोक से परे हो मित्रों उसके लिए एक शब्द आएगा अलौकिक। तो सही जवाब हमें वी के साथ देना पड़ेगा, V is the right answer बनाना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन पैंतीस नंबर देखेंगे। आपसे कह रहा है मित्रों वृद्धावस्था समय, वृद्धा समय हेतु उपयुक्त वाक्यांश कौन सा है? काम के लिए अनुपयुक्त समय है, काम के लिए उपयुक्त समय है, जीर्णावस्था की ओर बढ़ना है या फिर समय से पूर्व है। वृथा समय, अगर वृथा समय की बात आती है मित्रों तो वृथा समय एक शब्द आएगा, वृथा समय काम के लिए अनुपयुक्त समय होता है वृथा समय।
तो हमें सही जवाब फर्स्ट साथ लगाना पड़ेगा, A is the right answer देना पड़ेगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। आपसे करा मित्रों सदाभाव, सदाभाव किस एक के लिए सही शब्द है? सदा रहने वाला के लिए है, सर्वदा कल्याण करने वाला के लिए है, जो सब कुछ जानता हो, या फिर स्थिर चरित्र व्यक्ति। आपसे सदाभाव की बात हो रही है मित्रों, तो सदाभाव के लिए एक शब्द जो आता है सदा रहने वाला, तो सही जवाब आपको फर्स्ट के साथ लगाना है सदाभाव। सदाशिव की अगर बात होती है सर्वदा कल्याण करने वाला सदाशिव होता है, जो सब कुछ जानता हो उसे सर्वज्ञ कह दिया जाता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है मित्रों, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है? नाम यज्ञ की रक्षणा के लिए वाले युयुत्सु आता है, वह काव्य जिसका अभिनय किया जाए रूपक कहलाता है, शीत ऋतु का वर्षा महावट कहलाता है, और सही युग जो है सभी बढ़िया से सुमेलित हैं, यानी सही सुमेलित हैं। तो मित्रों आप देखेंगे यज्ञ की रक्षा रखने वाला जो है युयुत्सु ही कहलाता है, वह काव्य जिसका अभिनय किया जा सके उसे रूपक कहा जाता है, और शीतु ऋतु का वर्षा जो है महावट ही कहलाता है। इसलिए आपको आंसर जो देना पड़ेगा वो डी के साथ लगाना है। सभी ऑप्शन एकदम बढ़िया से सुमेलित हैं, D is the right answer बनाएंगे। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे, थर्टी एट नंबर क्वेश्चन आएगा। आपसे कह रहा है निम्नलिखित युग्मों में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है। वाक्यांश और शब्द दिए गए हैं, आप देखेंगे तो वाक्यांश में एक ऑप्शन गलत होगा, जैसे समान उदर में जन्म लेने वाला तो सहोदर कहलाता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लौट कर आया हुआ के लिए आगत शब्द कह रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है मित्रों, लौट कर आया हुआ के लिए जो है वो प्रत्यागत होता है, आगत नहीं होता है, वो प्रत्यागत होता है, आगत होता है मित्रों। तो ये शब्द आपका गलत हो गया। बाकी जो शास्त्र जानता है शास्त्रज्ञ कहलाएगा, शास्त्र के अनुसार यथाशक्ति होता है मित्रों, तो शक्ति के अनुसार यथाशक्ति एकदम सही जवाब है। तो यहाँ आपको वी के साथ लगाना है, लौटकर आया हुआ आगत जो दिया गया है इसे प्रत्यागत होना चाहिए। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे, थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है। आपसे अगर प्रदोष शब्द है तो उचित वाक्यांश है जो दोष रहित हो, रात्रि का प्रथम पहर हो, जिसका दोष सिद्ध हो चुका हो, या फिर दोषी होने के पश्चात बच जाना। प्रदोष शब्द है तो उचित वाक्य क्या आता है मित्रों? प्रदोष शब्द की अगर बात आती है तो उसके लिए एक बढ़िया शब्द आता है रात्रि का प्रथम प्रहर। तो आपको सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाना है, इज द राइट आंसर बनाना है। अगला क्वेश्चन चालीस नंबर आएगा मित्रों, आपसे कह रहा है जो बुद्धि द्वारा जाना जा सके। वाक्यांश के लिए एक उचित शब्द क्या है? बोधगम्य है, बुद्धग्राहम है, बौद्धिक है, या फिर इनमें से कोई नहीं। जो बुद्ध द्वारा जाना जा सके, अब जो बुद्धि के द्वारा आप जान सकते हैं उसके लिए जो एक शब्द आता है मित्रों वो बोधगम्य आता है, बोधगम्य आता है। तो सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाएंगे, इज द राइट आंसर्स बनाएंगे। अगले क्वेश्चंस पे चलेंगे, फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। इकतालीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक परिणामवाचक क्रिया विशेषण है? नाम दिया गया रीता भली भांति गा लेती है, राम बहुत थक गया है, वह बाहर बैठा है, वह अभी भी आया है। परिणामवाचक विशेषण की अगर बात आती है मित्रों तो आप देखेंगे यहाँ पे राम बहुत थक गया था, राम बहुत थक गया था, ऐसा जो शब्द आया वो एकदम सही है, फर्स्ट के साथ नहीं वी के साथ आंसर्स दिखाना है। आपका जो परिणामवाचक विशेषण है राम बहुत थक गया था, तो सही जवाब वी के साथ देना मित्रों, V is the right answers बनाना है। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे।
अगला क्वेश्चन बयालीस नंबर है। फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है मित्रों? आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से एक विशेषण शब्द है, ऐषण है, उत्कल है, त्रस्त है और स्मृति है। विशेषण शब्द कौन सा है? चारों ऑप्शंस पढ़ेंगे तो आपको विशेषण यहाँ दिखाई दिया जाएगा त्रस्त। तो सही जवाब क्या बनाना पड़ेगा? त्रस्त बनाना पड़ेगा, यानी V is the right answer देना पड़ेगा। तो वी के साथ आंसर्स लगाओ। अगला क्वेश्चन फोर्टी थ्री नंबर है, आपकी स्क्रीन पे है। आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से किसी एक वाक्य में विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है। नाम दिया गया वह कृषकाय व्यक्ति दौड़ने लगा। कमल के फूल मुझे पसंद हैं, नाम बहुत दुर्लभ है, वह बहुत दुर्लभ है और सतीश बालक है। इनमें बताना है कौन सा विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है, यानी किस वाक्य में आपका विशेषण नहीं प्रयोग हुआ। तो सतीश बालक है मित्रों, इसमें कहाँ विशेषण आया? तो सही जवाब डी के साथ लगा लो। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। चवालीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे। निम्नलिखित शब्दों में से विशेषण कौन सा नहीं है? ऑप्शंस दिया गया आंतरिक नहीं है, आग्नेय नहीं है, अंतर नहीं है या फिर अधिकारी नहीं। विशेषण कौन नहीं है? चारों ऑप्शंस देखना मित्रों, आपको दिखाई दे जाएगा। यहाँ पे अंतर लिखा हुआ है, अंतर, अंतर आपका विशेषण शब्द नहीं होता मित्रों। तो सही बात वी के साथ लगाना, V is the right answer बना लेना। अगला क्वेश्चन पैंतालीस नंबर है, आपसे कह रहा है विशेष विशेषण युग में कौन सा सही सुमेलित नहीं है। ऑप्शन दिया गया ऋषि का आर्ष है, कोप का कुंपित है, अतृप्त का अतृप्त है, माता का मृतक है। मित्रों आपको बताना है कौन सा सही सुमेलित नहीं है। चारों ऑप्शंस पढ़ेंगे तो आपको दिखाई देगा अतृप्त का अतृप्ति दिया गया है मित्रों, तो यही आपका सही सुमेलित नहीं है। सही जवाब आप वी के साथ लगा लेना, V is the right answer बना लेना। अतृप्ति जो आपका विशिष्ट शब्द है मित्रों, ये आपका जो है वो विशेष शब्द है, और जो अतृप्त होता है या विशेषण शब्द होता है। तो यहाँ पहले विशेषण फिर विशेष दिया गया मित्रों, पहले विशेष दिया गया फिर विशेषण, इसलिए गलत हो गया। V is the right answer लगा लेना, अपोजिट लिखा है बस। अगला क्वेश्चन फोर्टी सिक्स नंबर है, पूछा जा रहा है कौन सा एक विशेष शब्द नहीं है। ऑप्शंस में अरुण का है, चचू का है, केतरणा है और तंबुल का नाम दिया गया, विशेष शब्द नहीं है। चारों ऑप्शंस देखेंगे मित्रों, आपको अरुण शब्द दिया दे रहा होगा, वो अरुण आपका क्या होता है, विशेष नहीं होता, उसका विशेष आरोहण होगा मित्रों, तो उसका विशेष आरोहण होगा। First is the right answer लगाओ। अगला क्वेश्चन सैंतालीस नंबर देखेंगे, कह रहा है विशेषण विशेष युग में कौन गलत है। ऑप्शंस दिया गया डाही का डाग है, जागृत का जागरण है, निराकरण का निराकृत है और निष्ठिक का निष्ठा है। विशेषण विशेष में कौन सा गलत है, ऑप्शंस है मित्रों। चारों ऑप्शंस आप पढ़ें तो उसमें से एक ऑप्शंस दिखाई देगा जो आपका दिया गया डाही और डाग। क्या दिया गया मित्रों, आप देखेंगे डाही डाग। निराकृत एक विशेषण शब्द है मित्रों, निराकृत, निराकृत ये विशेष में दिया गया इसलिए यही गलत है। तो सही जवाब सी के साथ लगा लो। अगला क्वेश्चन अड़तालीस नंबर देखेंगे। 48 नंबर क्वेश्चन से मित्रों कह रहा है गुणवाचक विशेषण में कितने भेद हैं, चार हैं, नौ हैं, छह हैं, सात हैं। गुणवाचक विशेषण में कितने भेद होते हैं? तो जब गुणवाचक विशेषण के भेदों की बात आती है मित्रों, सात भेदों की बात होती है। तो C is the right answer लगा लेना, सात भेद आंसर्स नहीं, D is the right answer, sorry D is the right answer बना लेना। अगला क्वेश्चन 49 नंबर देखेंगे। उनचास नंबर क्वेश्चन कह रहा है किसी विशेषण की विशेषता बताने वाले शब्द को क्या कहते हैं? प्रविशेषण कहते हैं, वृत्ति विशेषण कहते हैं, अविशेषण कहते हैं या फिर विशेष विशेषण कह देते हैं। तो किसी विशेषण की विशेषता बताने वाले शब्द को हम क्या नाम देंगे मित्रों? तो ऐसे शब्दों को जो हम नाम देते हैं उसका नाम क्या होता है? प्रविशेषण होता है। तो सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाना होता है, A is the right answer देना होता है, A is the right answer देना होता है।
अगला क्वेश्चन पचास नंबर है, कह रहा बहुत सारा गेहूं में किस प्रकार का विशेषण है? नाम दिया गया गणवाचक है, क्रमवाचक है, आवृत्तवाचक है या फिर अनिश्चित परिणामवाचक है। मित्रों कह रहा बहुत सारा गेहूं, तो यहाँ परिणाम कोई फिक्स नहीं है कितना है, तो अनिश्चित परिणामवाचक बनेगा, इसलिए सही जवाब आपको डी के साथ देना पड़ेगा। D is the right answer लगाइएगा। अगला क्वेश्चन इक्यावन नंबर है, फिफ्टी वन नंबर क्वेश्चन कह रहा निम्नलिखित में से किस एक की वर्तनी शुद्ध है? नाम द्वंद्व है, मुहूर्त है, पिशाचिनी है और जभ्याभिमानी है। आपको सही जवाब देना मित्रों, कौन सा ऑप्शन से एकदम वर्तनिक दृष्टि से शुद्ध है? तो यहाँ जत्याभिमान जो लिखा है एकदम सही जवाब लिखा है मित्रों, तो सही जवाब हमें डी के साथ देना पड़ेगा। D is the right answer लगाएंगे। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे, बावन नंबर क्वेश्चन से। आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से किस एक की वर्तनी शुद्ध है? नाम जागृत का है, व्यवहारिक का है, पौरुष का है और अतिशयोक्ति का दिया गया। सही जवाब क्या बनेगा मित्रों? अगर सही जवाब की बात करते हैं, वर्तनी एकदम शुद्ध है तो जागृत शब्द एकदम सही लिखा है, इसलिए हमें जो सही जवाब बनाने पड़ेगा वो फर्स्ट के साथ बनाना पड़ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तिरपन नंबर है। आपसे क्या कह रहा है मित्रों, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, अनुग्रहित है, अनुग्रहीत है, अनुग्रहित होता है या फिर अनुग्रहात होता है। आपको सही जवाब देना होता है मित्रों। तो यहाँ पे अनुग्रहित जो लिखा जाता है ना, अनुग्रहित लिखा जाता है मित्रों, तो सही जवाब जो है वो डी के साथ बनाना पड़ेगा, D is the right answer देना पड़ेगा। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन चौवन नंबर आएगा। आपसे कह रहा है निम्नलिखित वाक्यों में से एक अशुद्ध वाक्य का चयन करें। नाम गंगा नदी बहुत नीची है, यही गलत लिखा है मित्रों, क्योंकि गंगा नदी बहुत अच्छी है, बहुत स्वच्छ है, साफ है, ऐसा लिखा जाता है। बहुत नीची है इसका मतलब क्या है, बहुत गहरी है लिखा जाता। तो सही जवाब फर्स्ट के साथ लगा लो, बाकी पढ़ने की जरूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन पचपन नंबर मित्रों, पचपन नंबर क्वेश्चन करा निम्नलिखित में से किसकी वर्तनी अशुद्ध है? नाम दिया गया क्लेश, भर्त्सना, पुनरुक्ति और दयानी। दयनीय, दयनीय। आपको बताना कौन सी वर्तनी अशुद्ध दिखाई देती है मित्रों। अभी आप सबसे जो ऑप्शंस देखें, क्लेश एकदम सिद्ध लिखा है, पुरुषोक्ति एकदम बढ़िया लिखा है, दयनीय एकदम सही लिखा है, जो भर्त्सना लिखा है मित्रों यही ऑप्शन आपका गलत है। तो सही जवाब आप सी के साथ लगा लेना, C is the right answer बना लेना। अगला क्वेश्चन आपका फिफ्टी सिक्स नंबर है। आपसे क्या कह रहा है मित्रों, कह रहा है निम्नलिखित में से किसकी वर्तनी अशुद्ध है? ऑप्शंस में श्रीमती दिया गया, स्वतंत्रता दिया गया, शशिभूषण और ब्रजभाषा दिया गया। कौन सी वर्तनी अशुद्ध है? अगर आप चारों ऑप्शंस देखेंगे मित्रों तो आपको श्रीमती शब्द दिखाई दे रहा होगा, ये वर्तनी आपकी अशुद्ध दिखाई देती है। श्रीमती, श्रीमती होता है आप जानते ही हैं, तो first is the right answer लगाना। अगला क्वेश्चन आपका सत्तावन नंबर आएगा। फिफ्टी सेवन नंबर क्वेश्चन करा निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। नाम हमारी आयुष्मती कन्या विवाह, हमारी आयुष्मती कन्या का विवाह होने जा रहा है। मित्रों आप इसको पढ़ रहे हैं तो कैसा लग रहा है?
साहित्य और जीवन का अभिन्न संबंध है। लड़का मिठाई लेकर दौड़ता हुआ घर आया। कई रेलवे कर्मचारी की गिरफ्तारी हुई। मित्रों आपसे कह रहा है कौन सा ऑप्शन शुद्ध है, तो कई रेलवे कर्मचारी की गिरफ्तारी हुई उससे बढ़िया है रेलवे के कई कर्मचारियों की गिरफ्तारी हुई, ये बोल देते तो ज़्यादा बढ़िया था, इसलिए यही ऑप्शन आपका गलत हो गया। D is the right answer बन गया। अगला क्वेश्चन 58 नंबर देखेंगे। आपसे कह रहा है मित्रों क्या शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। मोहन फूलों की एक माला लाया, मैं तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहा हूँ। अनेक विश्वविद्यालयों के छात्रों ने हड़ताल की और सभी वाक्य शुद्ध हैं। शुद्ध वाक्य बताना है आपको कौन सा ऑप्शन आपका एकदम बढ़िया है। तो मित्रों मोहन फूलों की एक माला लाया, बिल्कुल मैं तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहा था, अनेक विश्वविद्यालय छात्र हड़ताल की, सभी ऑप्शन सही है, इसलिए आपको आंसर देना होगा वो डी के साथ देना होगा। तो D is the right answer बनाओ। अगला क्वेश्चन 59 नंबर देखेंगे मित्रों। 59 नंबर क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, आपसे कह रहा है मित्रों मैं अपनी बात मैं अपनी बात का स्पष्टीकरण करने के लिए तैयार हूं। वाक्य में शुद्ध रूप कौन सा है? ऑप्शंस दिए गए। मैं अपनी बात के स्पष्टीकरण के लिए तैयार हूं, तो बात का के जगह क्यों होगा, सही जवाब यही बनेगा मित्रों, बाकी सभी में दिक्कत है। ऑप्शंस पढ़ के आप देख लेना। अगला क्वेश्चन 60 नंबर आएगा। आपसे कह रहा अशुद्ध वाक्य है, चार ऑप्शंस दिए गए, आपको बताना है अशुद्ध वाक्य। राम यहाँ आया था और बताया कि सब ठीक है। राम यहाँ आया था और बताया कि सब ठीक है, यही ऑप्शन आपका गलत है मित्रों। राम यहाँ आया और उसने बताया कि सब ठीक है, यह ऑप्शन सही बनता, तो यही आपका गलत है। तो सही जवाब फर्स्ट के साथ लगा लीजिए मित्रों, ये इज द राइट आंसर बना लीजिए। ओवरऑल अब आपको बता देना 60 क्वेश्चंस के टेस्ट में आपके कितने क्वेश्चन सही गए और ईमानदारी के साथ बताइएगा, क्योंकि यहाँ पे वन बाई थर्ड नकारात्मक अंकन भी है मित्रों। अगर गलत उत्तर देते हैं तो उसके लिए आपको दंड स्वरूप आंसर्स भी सही वाले कटेंगे, तो ये भी आपको मान के चलना होगा। इसलिए ईमानदारी बहुत ज़रूरी है। ईमानदारी के साथ बताइएगा कितने क्वेश्चन सही गए। पहले ही हमने बोल दिया था पेपर का लेवल इजी टू मॉडरेट नहीं है, मॉडरेट टू हार्ड है मित्रों। अब आपको बताना कितने क्वेश्चंस आपके सही जा रहे हैं। मिलते छोड़ में, तब तक के लिए दिल से सैल्यूट, जय हिंद।